आज बिहार बोर्ड के तरफ से कोई भी नया न्यूज़ बोर्ड परीक्षा के लिए जारी नहीं हुआ है और पुराने न्यूज़ को हम बार बार दिखाना पसंद नहीं करते। और जो भी छात्र इस चैनल से जुड़े हैं वो जानते हैं कि हम कोई भी न्यूज़ आपको दिखाते हैं तो बिल्कुल उसके प्रूफ के साथ, और उसके साथ साथ जो छात्र हमारे Telegram Channel में ज्वाइन किए तो उनको तो जो भी वीडियोज अपलोड होता है तो किस पेपर से लिया गया है उसका कटिंग वहाँ पर हम लोग प्रोवाइड कर देते हैं। अर्थात कि हम पीछे वाला न्यूज़ को फिर तोड़ मरोड़ कर बार बार वही न्यूज़ आपके लिए परोस रहे हैं कि बिहार बोर्ड का ये रिकॉर्ड, बिहार बोर्ड का ये खुलासा, हम कभी ऐसा काम नहीं करते हैं। तो आज कोई नया न्यूज़ नहीं आया, स्पष्ट शब्दों में समझ लीजिए। तो आप लोग जितना दिन से इस चैनल से जुड़े हैं वहां से लेकर आज तक आप लोग को जो तमाम प्रश्न आया है बिहार बोर्ड के बारे में, अगर आप बिहार बोर्ड के छात्र हैं तो बिहार बोर्ड को लेकर आज हम लोग बहुत ही अच्छे अच्छे बातों की चर्चा करेंगे कि आखिर में बिहार बोर्ड का पेपर कैसे लीक हो जाता है। हमारे पास प्रश्न पत्र जो आप लोग लगातार प्रश्न आ रहा है कि कहाँ से प्राप्त हो जाता है, और सबसे महत्वपूर्ण बात कि नाइन्थ का एग्जाम भी क्या रद्द हो जाएगा, क्योंकि आप देख रहे हैं कि नाइन्थ का भी प्रश्न पत्र पहले से वायरल होकर घूम रहा है, तो क्या रद्द होगा कि नहीं, क्योंकि टेंथ का वायरल हुआ था तो रद्द हो गया था। तो इसी तरह जो भी उपयोगी प्रश्न जो सभी छात्रों के हित के लिए, जिसको जानना, जिसका जवाब जरूरी है, उसी के बारे में हम लोग इस वीडियो में बिल्कुल विस्तार से समझेंगे। इससे पहले महत्वपूर्ण बात करते हैं क्लास टेंथ का प्रश्न पत्र कैसे लीक हो जाता है, क्लास नाइन्थ का प्रश्न पत्र कैसे लीक हो जाता है। तो देखिए, प्रश्न पत्र लीक तभी होगा जैसे क्लास टेंथ की तो बोर्ड परीक्षा है, तो उसके अगर प्रश्न पत्र लीक होता है तो उसकी संपूर्ण जिम्मेवारी बिहार बोर्ड का है, क्योंकि बिहार बोर्ड अपने हिसाब से जहां पे उसको सुरक्षित लगता है वहां पे प्रश्न पत्र को रखवाता है, तो उसमें प्रश्न वही लीक कर सकता है, बाहर का कोई भी व्यक्ति उसमें लीक नहीं कर सकता जो उसमें इन्वॉल्व हो, जो उसके सुरक्षा व्यवस्था में, जैसे क्लास टेंथ का लीक हुआ तो वो तो क्लास टेंथ का बोर्ड है, वहाँ पे लीक प्रश्न पत्र होगा और उसका ज़्यादा हंगामा होगा, क्योंकि मीडिया कोई अच्छा मांग उठाता नहीं है, लेकिन खराब मांग जल्द ही उठा देता है, तो उसके वजह से सरकार पर दबाव बनता है, तो वो एग्जाम रद्द कर दिया जाता है। बात करते हैं क्लास नाइन्थ का प्रश्न पत्र कैसे लीक होता है। टेंथ के सेंटअप परीक्षा का प्रश्न पत्र आप लोग को पहले मिल गया था, क्लास ट्वेल्व के सेंटअप परीक्षा का प्रश्न पत्र, तो इसमें तो कोई बात नहीं है। सोचिए क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्व के परीक्षा का इतना कड़ाई के साथ प्रश्न पत्र रखा जाता है तभी लीक हो जाता है, तो ये तो आप समझ रहे हैं नाइन्थ में बिहार में कितना स्कूल है, स्कूल का सिस्टम अच्छा नहीं है क्योंकि पहले से प्रश्न पत्र आ जाता है, तो स्कूल की जिम्मेवारी होता है कि वो प्रश्न पत्र उसको सुरक्षित रखे। एक संस्था है बोर्ड, और बोर्ड के हाथ से जब प्रश्न पत्र सुरक्षित नहीं रह पाता है तो इतना स्कूल में तो कहीं से ना कहीं से लीक हो ही जाएगा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं रहती है। और इसके वजह से क्लास नाइन्थ का एग्जाम कैंसिल नहीं होगा, क्योंकि क्लास नाइन्थ का बोर्ड एग्जाम नहीं है, स्पष्ट शब्दों में आप समझ लीजिए कभी भी कैंसिल नहीं होने जा रहा है और इससे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा प्रश्न पत्र लीक हो या नहीं, क्योंकि क्लास नाइन्थ का एग्जाम आपके स्कूल में हो रहा है और एक दिन में दो सीटिंग एग्जाम हो रहा है, तो सोचिए दो सीटिंग का बोर्ड का एग्जाम दे पाना किसी के लिए भी संभव नहीं होता है। और साथ साथ इसका रिजल्ट भी कोई ऑफिशियल जारी नहीं होगा, स्कूल पर डिपेंड करता है जारी करेगा या नहीं। अब बात करते हैं कि हमारे पास प्रश्न पत्र कहाँ से आ जाता है, तो यहाँ पे मैं आपको स्पष्ट शब्दों में समझा दूं कि हम कोई चाबी नहीं रखें कि जाएंगे कहीं से प्रश्न पत्र उसको खोलकर पेटी खोलकर लेकर आ रहे हैं। देखिए हम लोग ऑफलाइन क्लास से जुड़े हैं और हमारे पास उतना समय नहीं रहता, जिसकी वजह से आपको यूट्यूब पर भी क्लासेस कम मिलता है और लेट से वीडियोज़ मिलता है, हमेशा दिन में ग्यारह बारह बजे तक। एक ही कारण है क्योंकि सुबह से हमारा ऑफलाइन क्लासेस चलता है नौ बजे तक, फिर हम लोग दोपहर में जब आएंगे तो अपना कुछ दैनिक क्रिया से निपटने के बाद उसके बाद आपके लिए वीडियोज़ बनाने का काम करते हैं। और जो भी वीडियोज़ हम आपको देते हैं तो हमारे पास आप सोच सकते हैं लैपटॉप भी अवेलेबल नहीं है, सभी काम एडिटिंग से लेकर रिकॉर्ड करना सारा काम सिंगल मोबाइल से होता है। फिर उसको अपलोड करने में ज़्यादा समय लगेगा, मोबाइल का कभी नेट स्लो कभी कुछ, उसी में पूरा दिन बीतता है। फिर शाम को ऑफलाइन क्लासेस कंटिन्यू रहता है और हम लोग ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं तो नाइट में आप घूम भी नहीं सकते, तो क्योंकि आप सुनेंगे गाँव में निशाचर प्रवृत्ति के लोग ही रात में घूमते हैं, क्योंकि शहर नहीं है कि रात में आप मार्केट में निकल गए। तो अर्थात कि हम लोग के पास सुबह से लेकर शाम तक सिर्फ पढ़ने पढ़ाने के अलावा कोई भी काम नहीं और ना ही उतना समय है कि हम जाके कहीं से प्रश्न पत्र लेकर आते हैं। हाँ, हमारे व्हाट्सअप ग्रुप में और उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप में बहुत सारे बच्चे जुड़े हैं, तो किसी भी स्टूडेंट के पास प्रश्न पत्र आता है तो हम लोग के पास सेंड करता है कि सर इसका आंसर अपलोड कर दीजिए, तो हम लोग उसका आंसर बनाकर अपलोड कर देते हैं। क्या इस प्रश्न को लीक करना कितना जायज है? तो देखिए, प्रश्न पत्र को लीक करना किसी भी दृष्टिकोण से सही नहीं है, लेकिन फिर भी जो मैं आपको उत्तर बताता हूं तो मैंने बार बार बताया कि देखिए हम आपको उतना ही बताए हैं कि जितना से कोई छात्र सेकेंड डिवीजन भर का नंबर ला ले, अर्थात कि फेल होने का डर खत्म हो जाए। हमारे पास सभी प्रश्न था, लेकिन हम लोग सिर्फ ऑब्जेक्टिव प्रश्न की चर्चा किए, उसमें भी जो जिससे कि आप पास कर जाए, क्योंकि अगर ऐसे देखा जाए तो ये तो किसी दृष्टिकोण से जायज नहीं है। लेकिन बिहार बोर्ड भी आज तक कोई भी नैतिकता से भरा काम नहीं किया है। ये किस दृष्टिकोण से कोई एक आदमी खड़ा होकर बता दे कि ये जायज है कि बिहार बोर्ड जब नाइन्थ क्लास का पूरा स्कूल बंद था, एक साल में कोचिंग नहीं खुला, स्कूल बच्चे नहीं गए, उसके बाद पीछे से कोई सूचना नहीं, मात्र 10 से 15 दिन पहले ये सूचना आता है, नोटिफिकेशन आता है कि नाइन्थ का भी एग्जाम होगा, बिहार बोर्ड प्रश्न पत्र सेट करके भेजेगा। तो ये कितना सही है कि छात्र को कम से कम आपको छः मंथ पहले बताना चाहिए, तब ना छात्र बैठ के कहीं से ऑनलाइन ऑफलाइन माध्यम से उसका तैयारी करेगा। तो बिहार बोर्ड तो कोई लीगल काम करता नहीं है, तो इसलिए बिहार बोर्ड का प्रश्न पत्र हमेशा लीक होते रहता है। इसमें काफ़ी हद तक आपके स्कूल सिस्टम का भी दोष है, क्योंकि देखिए आपका स्कूल क्या काम करता है कि परीक्षा शुल्क लेगा, जबकि बिहार बोर्ड बोलता है कि नाइन्थ के लिए कोई शुल्क नहीं लेगा, तभी यहाँ पे प्रूफ आपके सामने है। हम लोग भी ऑफलाइन क्लास में पढ़ाते हैं तो बच्चे आकर बार बार बोल रहे थे कि हमारे स्कूल के टीचर बोल रहे हैं कि तुमसे प्रैक्टिकल का पैसा देना पड़ेगा, एग्जाम का पैसा देना पड़ेगा, उसके बाद तुमको रिजल्ट बनवाने के लिए पैसा देना पड़ेगा, क्योंकि इसका कॉपी पटना जाएगा। सोचिए बिहार बोर्ड का भी सारा कॉपी टेंथ ट्वेल्व का भी पटना नहीं जाता, हर जिला में चेक होता है, अलग अलग जिला में भेजकर, और इसका कॉपी पटना। तो इस शिक्षक भी काफ़ी हद तक प्रश्न पत्र लीक होने में जिम्मेवार रहते हैं कि वो बच्चों को इतना डरा देते हैं कि बच्चे का स्कूल बंद है और कोचिंग बंद है, तो सोचता है कि कैसे हम पास करें। तो जब इतना आपके स्टूडेंट पर प्रेशर डालिएगा तो वो यही सब कदम उठाएगा और प्रश्न पत्र लीक करेगा, क्योंकि स्कूल से लीक करना हर स्टूडेंट के लिए आसान होता है। और उसके बाद वो ठीक है हम नहीं अपलोड करते, जिसके पास प्रश्न जाता है कोई ना कोई तो अपलोड करता है, क्योंकि उस छात्र को आंसर नहीं मिलता तो मुझे छोड़कर किसी और के पास सेंड करता, किसी और के किसी और के पास, दूसरे किसी के पास। लेकिन हमने इस छात्रों की समस्या को समझा और हमने ध्यान रखा कि बस ज़्यादा नहीं, सौ में सौ नहीं, बस इतना कर दिया जाता है कि छात्र को फेल होने का डर खत्म हो जाए और छात्र प्रेशर से तनाव मुक्त हो जाए। हमको पैसा नहीं देना है, क्योंकि स्कूल आजकल आप भी आपके साथ भी ऐसा होता है कि तुमको फेल कर जाओगे तो इसके लिए पैसा दो, नाइन्थ के लिए भी पैसा, टेंथ के सेंटर परीक्षा में पास करने के लिए पैसा। तो इन सब शोषण से मुक्त करने के लिए छात्र ने भी एक कदम उठाया और उसने प्रश्न पत्र भेजा और हम ऑफलाइन क्लास से जुड़े हैं तो आंसर हम लोग के पास हमेशा दिमाग में उतना घूमते रहता है, तो हमने उतना बता दिया कि जिससे कि आपको फेल होने का डर समाप्त हो जाए। और आपसे कोई बोले कि तुम पास करने के लिए पैसा दो तो आपको बोलना चाहिए ठीक है हमारा कॉपी कहाँ पे पटना ना अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप से लेकर नरेंद्र मोदी तक किसी से चेक करा लीजिए, हमारा आंसर सही हम पास कर जाएंगे, हमको पैसा देने की आवश्यकता नहीं है। और सबसे महत्वपूर्ण बात और बड़ी बात कि हम कोई भी काम करते हैं सिर्फ छात्र हित को ध्यान में रख के काम करते हैं और कोई भी मुद्दा इस चैनल पर सबसे पहले आपके, आपके सिलेबस को कम करने का मुद्दा सबसे पहले हम ही ने आपको सही जानकारी देनी। तो सब लोग कह रहे थे कि आप लोग का सिलेबस कम हो चुका है, बट सच्चाई आपके सामने है।
उसके बाद सब लोग आपको बता रहे थे होम सेंटर आएगा, मैंने आपको बताया था इस चैनल पर लाइव प्रूफ के साथ वीडियो अवेलेबल है कि नहीं आपका सेंटर होम सेंटर किसी भी कीमत पर नहीं रहने जा रहा है। तो हमारा काम सिर्फ इतना ही होता है कि आपको सही, क्योंकि आप जो भी स्टूडेंट हमसे जुड़े हैं उनको कुछ नया सीखने को मिले और सबसे जरूरी उनके दिमाग में फेक और गलत बात नहीं भरे, सही सही जानकारी मिलता रहे, इसके लिए हम प्रतिबद्ध हैं। क्योंकि आप सोच सकते हैं हम लोग भी बहुत सारे प्रमोशन वीडियो, जैसे आप किसी का वीडियो देखते हो तो बीच में वो लोग प्रचार करते हैं किसी दूसरे एप्लीकेशन का, किसी दूसरे वेबसाइट का या कुछ भी तरह तरह के स्टडी प्लेटफॉर्म उनका बीच बीच में प्रचार होता है। तो वैसे हम आपको ईमेल अगर आपको हम संभव रहता तो दिखा देते कि ईमेल हम लोग के पास भी बहुत ज़्यादा आता है कि आप प्रमोशन कीजिए व्हाट्सएप पर मैसेज, लेकिन हम सिर्फ कहते हैं नहीं, छात्र प्रमोशन देखने के लिए मेरा वीडियो नहीं देख रहा है, वो कुछ नया जानने के लिए उसको विश्वास है कि यहाँ पे हमको सही जानकारी मिलेगा, उसको देख रहा है। और बीच में उसका हम तीस से पैंतालीस सेकंड ले ले रहा है कि इसका प्रचार करें, इसका प्रचार करें, सिर्फ अपने पैसा के लिए। तो ऐसा करना हमारे लिए संभव नहीं, इसलिए मैं ऐड भी देखिएगा मेरे वीडियो में सिर्फ यूट्यूब का चलेगा, कोई भी एक्स्ट्रा मैं प्रचार नहीं करता हूं। और इस वीडियो के बनाने के पीछे के सबसे बड़ा कारण यही था कि आपको सच्चाई बताना कि हाँ ठीक है, प्रश्न पत्र लीक करना दृष्टिकोण से जायज नहीं है, हम प्रश्न पत्र लीक करने नहीं जाते, कोई भी स्टूडेंट भेजता है तो उसमें हम लोग वीडियोस बना के अवेलेबल कराते हैं आपके लिए। ये बिहार बोर्ड की जिम्मेवारी बनता है कि वो अपना सिस्टम सही करे, क्योंकि कहीं पे प्रश्न पत्र फेंका रहेगा तो वो कोई ना कोई तो उसको देखेगा ही देखेगा, कोई आंख बंद करके नहीं निकलेगा। एक छोटा सा उदाहरण की बात करें तो अगर आप रोड पे जाके बीच चौक पे कहीं पे जाके डांस कर रहे हो और आप कहें कि नहीं, लोग को कहें कि आप आंख बंद कर लो, तो ये संभव नहीं है, आपको अपना डांस बंद करना पड़ेगा, नहीं तो लोग तो आपको देखेंगे। आप चाहते हैं कि आपको कोई नहीं देखे तो आपको अपने रूम के अंदर ही डांस करना पड़ेगा। यही कहावत बिहार बोर्ड पे भी लागू होता है। कुल मिलाकर कहें तो बिहार बोर्ड भी कोई जायज काम नहीं किया। मैंने पहले ही बता दिया कि नाइन्थ का एक मंथ पहले डेट जारी करके एग्जाम लेना, तो इसी में छात्र अब इतना प्रेशर होगा, स्कूल वाले मैंने ऊपर प्रूफ भी दिखाया, ऐसा के लिए स्टूडेंट पर लगातार प्रेशर बना रहे हैं, गलत जानकारी दे रहे हैं। जब इंकरेज करना चाहिए स्टूडेंट को कि तुम आराम से आओ, परीक्षा दो, हम भी तुम्हारी मदद करेंगे, स्कूल में एग्जाम हो रहा है तो इसमें फेल पास होने का कोई डर नहीं, हम ही लोग कॉपी चेक करेंगे, हम लोग समझ रहे हैं तुम्हारे दर्द को कि तुम्हारी पढ़ाई नहीं हुआ, अभी स्कूल खुला, स्कूल खुलते ही तुम टेंथ की तैयारी में लग गया था, फिर भी तुम्हारा नाइन्थ का एग्जाम हो रहा है। जब तक ये सभी सिस्टम सही नहीं होगा, टीचर स्टूडेंट के बीच में अच्छा व्यवहार नहीं होगा, तब तक ऐसा घटना घटते रहेगा। हम नहीं कोई और, कोई दूसरा, कोई तीसरा, कोई चौथा, हमेशा इस तरह प्रश्न पत्र आएगा, वो आपके लिए उपलब्ध कराते रहेगा। फिर भी हम आपके लिए प्रतिबद्ध हैं कि हम आपको बिल्कुल सही और सटीक जानकारी देते रहेंगे, चाहे इसके लिए कुछ भी हो जाए। और हम कभी भी आपको पीछे का खबर तोड़ मरोड़ कर दिखाने का प्रयास नहीं करते हैं कि एक ही बात को बार बार कि बिहार बोर्ड का ये रिकॉर्ड, बिहार बोर्ड का ये खुशखबरी, जो सही डाटा आएगा बिहार बोर्ड से उसको हम सही कहेंगे और जो बिहार बोर्ड गलत करेगा वो हम गलत कहेंगे, क्योंकि हमारा यही काम है। और हाँ, जब हम भी प्रमोशन करने लगेंगे वीडियो के बीच बीच में, तभी हम पे प्रेशर बनेगा कि प्रमोशन कंपनी वाला बोलेगा कि नहीं आपको यही बोलना है तो वही बोलना पड़ेगा, मजबूरी हो जाएगा। जैसे आजकल मीडिया वालों को आप देख रहे हैं कि वो बिक चुके हैं तो उनको मजबूरी हो गया कि जो खबर सरकार कहेगा वो दिखाना है, खबर सही हो तो उसको गलत का साबित करना है, गलत हो तो सही साबित करना है। लेकिन जब तक हम प्रमोशन नहीं करते तब तक हम प्रयासरत रहेंगे कि आपको सही और सटीक जानकारी और बिल्कुल जो आपके हित में हो वही जानकारी आप तक उपलब्ध कराया जाए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।